हेलो दोस्तों, एक बहुत ही अच्छी खबर आई है hexaware टेक्नोलॉजी की तरफ से। दोस्तों hexaware टेक्नोलॉजी ने Freshers के लिए रिक्रूटमेंट स्टार्ट कर दिया है। दोस्तों hexaware टेक्नोलॉजी एक लीडिंग आईटी और बीपीओ सर्विस कंपनी है। आगे की इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे, क्या-क्या इस पर राउंड होने वाले हैं और कौन-कौन से लोग इसके लिए एलिजिबल हैं। लेकिन इसके पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए हम आगे की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों अगर आप इस कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या इसके बारे में जानना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे hexaware की इस ऑफिशियल वेबसाइट में। दोस्तों अगर आप यहाँ पे स्क्रॉल करके नीचे आके देखेंगे तो आपको यहाँ पे क्लिक here का एक लिंक मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये पीडीएफ फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, इस जॉब का जो रोल डिस्क्रिप्शन गिवन है वो है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको इस कंपनी के बारे में बताया गया है। साथ ही दोस्तों अगर आप यहाँ पे नीचे आके देखेंगे तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन है कि अगर आप यहाँ पे जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका बी, बी टेक या एम सी होना ज़रूरी है। इसका ये मतलब है अगर आपने बी सी ए किया है, आपने एम एस सी किया है या आपने एम कॉम किया है तो फिर आप इस जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका ईयर ऑफ पासिंग 2021 होना ज़रूरी है। इसका ये मतलब है कि अगर आप अभी 2020 में पास आउट हुए हैं तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको बताया गया है कि कौन-कौन से स्ट्रीम वाले इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे ये भी मेंशन है कि अगर आपका 60% क्राइटेरिया कंप्लीटेड है, यानी अगर आपका टेंथ में 60% है, ट्वेल्थ में 60% है और अब तक ग्रेजुएशन में आपका अगर 60% है तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे आपको बताया गया है कि आपका कोई भी एक्टिव बैकलॉग नहीं होना चाहिए। अगर आपका एक भी अभी कोई बैकलॉग है तो आप इस जॉब के लिए अप्लाई नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आपका कोई प्रीवियस बैकलॉग था उसे आपने अभी क्लियर कर लिया है तो अगर आप चाहें तो इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि अगर आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका जो एजुकेशन गैप है वो एक साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यानी अगर आपने टेंथ के बाद या ट्वेल्थ के बाद एक साल का गैप लिया होगा तो आप है ना यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपका गैप एक साल से ज़्यादा होगा तो आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों जब आप इस कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करेंगे और अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो उसके बाद आपको यहाँ पे एक एग्रीमेंट साइन करना पड़ेगा दो साल का। इसका ये मतलब है कि दो साल तक इस कंपनी को आप नहीं छोड़ सकते। अगर आप छोड़ेंगे तो आपको इस कंपनी के अकॉर्डिंग कुछ पेनल्टी पे करना पड़ेगा। साथ ही दोस्तों अगर आप यहाँ पे नीचे आके देखते हैं तो यहाँ पे इन्होंने क्लियर मेंशन किया है कि अगर आप यहाँ पे जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल अच्छी होनी चाहिए, आप एक टीम प्लेयर होने चाहिए और आपको रिलायबल और पंचुअल रहना है। साथ ही दोस्तों अगर आप यहाँ पे नीचे देखेंगे तो जो भी इस जॉब का रोल डिस्क्रिप्शन है वो भी यहाँ पे बताया गया है। अगर आप इस जॉब के लिए यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे ये एक लिंक देखने के लिए मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे होम पेज में आएंगे तो यहाँ पे भी आपको एक अप्लाई नाउ का बटन देखने के लिए मिल जाएगा। इस पर भी क्लिक करके आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये रजिस्ट्रेशन पेज आएगा। आपको इसे सही तरीके से फिल करना है। इसके लिए आपको यहाँ पे अपना first name, last name, gender, mobile number, guardian name, date of birth, जो भी आपका टेंथ का परसेंटेज है, ट्वेल्थ का परसेंटेज है और ग्रेजुएशन में अब तक आपने जितने भी परसेंटेज पाए हैं उसको यहाँ पे फिल कर देना है। इसके बाद आप अगर यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपसे ये पूछा गया है कि आपका जो कॉलेज है वो नेक एन बी ए किससे रिकॉग्नाइज है, जिससे भी रिकॉग्नाइज होगा आपको उसके यस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट का एक बटन मिलेगा, इसे सबमिट कर देना है। जैसे ही आप इस फॉर्म को सबमिट कर देते हैं आपके सामने ये पेज आता है। अभी इसके एग्ज़ाम का डेट डिक्लेयर नहीं हुआ है, आगे का जो भी इंफॉर्मेशन होगा वो आपको ईमेल के जरिए पता चल जाएगा। बात की जाए अगर इसकी सिलेक्शन प्रोसेस की तो इसमें टोटल चार राउंड होते हैं। जो सबसे पहला राउंड होता है वो होता है एप्टीट्यूड और एसे राइटिंग का। इसके बाद अगर आप पहले राउंड को क्लियर कर लेते हैं तो आपका ग्रुप डिस्कशन का राउंड होता है। इसके बाद थर्ड राउंड होता है आपका टेक्निकल इंटरव्यू का, जिसमें आपसे C, C plus plus data structure, operating system के ऊपर एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप ये तीनों राउंड क्लियर कर लेते हैं तो आपका जो लास्ट राउंड होता है वो होता है एचआर राउंड। यहाँ पे आपको एप्टीट्यूड, जनरल इंग्लिश, रीजनिंग के 20-20 क्वेश्चन मिलते हैं और टेक्निकल के यहाँ पे टोटल 40 एमसीक्यू क्वेश्चन होते हैं, जिसके लिए आपको 100 मिनट का टाइम मिलता है। इसके अलावा आपको यहाँ पे एक ऐसे राइट भी करना पड़ता है जिसके लिए आपको 15 से 20 मिनट तक का समय मिलता है। दोस्तों अगर आप चाहें तो इन सब की तैयारी फ्री में भी कर सकते हैं, जिसके ऊपर मैं एक ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। तो दोस्तों काफ़ी एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है जिसे आपको मिस नहीं करना चाहिए। साथ ही आपको इस मैसेज को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। Thank you.